Karthik Aryan और krithi sanon star film Shehzada का ट्रेलर रिलीज कर दिया है, जिसमें एक सीन के दौरान कार्तिक सीनियर एक्टर paresh rawal को थप्पड़ मारते दिखते हैं। ट्रेलर लॉन्च के दौरान जब इस बारे में सवाल किया गया तो कार्तिक ने कहा कि ये शूट करना काफी मुश्किल था, लेकिन परेश सर ने उनकी मदद की। Karthik Aryan ने जवाब देते हुए कहा, मैं इस सीन को लेकर उलझन में था, लेकिन परेश जी का शुक्रिया कि हम ये सीन आसानी से कर पाए। उन्होंने कहा कि बिना सोचे समझे खींच के मारना, मैं इस बात को लेकर कंफ्यूज था कि इस सीन को कैसे करना है। हम फिल्मों में सच में थप्पड़ नहीं मारते, लेकिन आपको दिखाना होता है कि सही में मारा गया है। ऐसे में कभी भी गलती से सच में भी हाथ लग सकता है, लेकिन दोनों एक्टर्स के बीच में ट्रस्ट होना चाहिए। ये टाइमिंग का भी खेल है और परेश सर तो ऐसी कॉमिक टाइमिंग के किंग हैं। कार्तिक ने बताया कि सीन से पहले paresh rawal ने उनसे क्या कहा था। परेश जी ने मुझसे कहा था, तू टेंशन मत लेना, खींच के मारना, फिल्म के मूड में जाना। रोहित धवन के निर्देशन में shehzada 10 फरवरी को सिनेमाघरों में दस्तक देगी। यह allu arjun की सुपरहिट फिल्म ala vikuntapuramlo की ऑफिशियल hindi रीमेक है। फिल्म के ट्रेलर देखने के बाद कह सकते हैं कि Karthik Aryan साल 2023 की धमाकेदार शुरुआत करने वाले हैं। shehzada के ट्रेलर को फैंस से जबरदस्त रिस्पॉन्स देखने मिल रहा है। यहाँ कार्तिक अपनी पहली की फिल्मों से कुछ अलग अंदाज में नजर आए हैं।